नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। एक बार फिर पूरी दुनिया और देश कोरोना महामारी के नए वेरिएंट omicron को लेकर खौफजदा है। अंतर्राष्ट्रीय आगमन पर फिर गाज गिर रही है। यह कितना जानलेवा होगा? क्या इससे डेल्टा वेरिएंट की तरह ही तबाही होगी, जाने जाएंगी? यह तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि इस महामारी ने यह साबित कर दिया है कि देश, दुनिया पब्लिक हेल्थ, जन स्वास्थ्य की अनदेखी कर कर, सिर्फ मुनाफे की अंधी दौड़ में भागकर, उसे बढ़ाकर ना तो अपनी जिंदगी बचा सकती है, ना बाकी लोगों की जिंदगी बचाई जा सकती है। और इसके साथ-साथ एक बहुत बड़ी चेतावनी इस नए वेरिएंट ने, नई नस्ल ने दी है, वह यह कि दुनिया के अमीर देश जो अभी तक सोच रहे थे कि वे सिर्फ अपनी आबादी, अपने लोगों, उनको ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन लगा के, बूस्टर वैक्सीन लगा के, यहाँ तक कि अपने इलाकों में बच्चों तक को वैक्सीन लगाकर खुद को बचा लेंगे, बाकी दुनिया की चिंता नहीं करेंगे, गरीब देशों की चिंता नहीं करेंगे। यह जो नया वेरिएंट आया है, इसने बता दिया है कि यह एक बहुत बड़ा भ्रम है, इस पर विश्वास करके दुनिया को नहीं बचाया जा सकता है। जिस तरह से नए-नए म्यूटेशंस आए हैं, नई-नई नस्लें पैदा हुई हैं, मिसाल के तौर पर omicron जिस तरह से अफ्रीका में पैदा हुआ, वहां पर सबसे बड़ा सवाल दुनिया के सामने यह है कि जिस तरह से पूरी दुनिया ने अफ्रीकी आबादी को छोड़ दिया था अपने भरोसे, ना उन्हें वैक्सीन मुहैया कराई, ना बाकी सुख सुविधाएं कि किस तरह से वे लड़ सकते हैं। और उसके बाद हमने देखा कि अफ्रीका के बहुत से देश ऐसे हैं जहां महज दो, तीन, चार फीसदी आबादी को ही वैक्सीन लग पाई। और आज देखिए, यह जो अनदेखी थी, इसकी कीमत अमीर देश किस तरह से चुकाएंगे। अमीर, गरीब, विकसित, विकासशील सभी देशों को omicron का खतरा सामने खड़ा हुआ है, उससे उन्हें जूझना पड़ रहा है। हालांकि परहेज, सावधानियां वही हैं जो इससे पहले के वेरिएंट या जो पुरानी नस्लें थीं इस महामारी की, उसमें वही बताया जा रहा है कि आप मास्क पहनिए, साफ सफाई का ध्यान रखिए, वैक्सीन और टीका लगाइए।
और बस, और एक सबक जो सबसे बड़ा है वह देश और दुनिया को सीखना, हमें आपको सीखना जरूरी है कि कोरोना महामारी, इसके नए नए वेरिएंट बार-बार हमसे, आपसे, पूरी दुनिया से यही कह रहे हैं कि भेदभाव या सिर्फ अपने लिए, अपनी जान बचाने के लिए सोचने वाला तंत्र, लालच वाला तंत्र किसी को बचा नहीं पाएगा। पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव ने राजनीतिक जमीन को सरगर्म कर रखा है। क्षेत्रीय दलों की दावेदारी तेज हो रही है। नए समीकरण को बनाने, पुराने को बिगाड़ने की कवायद बहुत तेज हो गई है। खास तौर से जिस तरह से खबरें आई हैं, जिस तरह से हमने, आपने सबने देखा है कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी क्षेत्रीय दलों के नेताओं से मुलाकात कर रही हैं, महाराष्ट्र पहुंची, वहां पे लोगों से मुलाकात की, सीधे कांग्रेस पे निशाना साधा। उससे एक बात तो साफ है कि खिचड़ी जोरदार पक रही है। ममता बनर्जी और उनके राजनीतिक सलाहकार प्रशांत किशोर ने बेहद आक्रामक स्वर में कांग्रेस नेतृत्व और उसमें भी खास तौर से राहुल गांधी पर जिस तरह से वार किया और यूपीए की संभावना को पूरी तरह से नकार दिया, उससे दो चीजें बहुत साफ हुई हैं। पहली यह कि भाजपा के खिलाफ पूरे देश में जो एक बड़ा स्पेस बन रहा है, जो लोगों की नाराजगी है, उस पर कब्जे की लड़ाई बहुत तेज हुई है। यानी विपक्ष को कौन लीड करेगा, उसका नेता कौन होगा। और यहां पर मामला सिर्फ 2022 का नहीं है, यहां पर निगाह 2024 के लोकसभा चुनाव पर भी है। और जिस तरह से ममता बनर्जी पूरी कोशिश कर रही हैं, हर जगह जाकर मुलाकात कर रही हैं, उनके पीछे के जो रणनीतिकार हैं वह काम कर रहे हैं, उससे यह बात बहुत साफ है कि वह 22 नहीं 24 के लिए दावेदारी कर रही हैं। अब इसी के साथ देखिए कि ममता बनर्जी की उद्योगपति gautam adani, वही adani जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बहुत खास रहे हैं, उनके साथ जो फोटो है, जिस तरह से adani ने ममता बनर्जी की तारीफ की और साथ आगे काम करने की बात कही, यह पूरी फोटो, यह पूरा का पूरा जो खबर का जखीरा है, यह बहुत वायरल हो रहा है। और कांग्रेस और उसके पक्ष में खड़ा हुआ एक बड़ा तबका, यह जो पूरी कवायद ममता बनर्जी, प्रशांत किशोर और बाकी लोग कर रहे हैं, क्षेत्रीय दल कर रहे हैं, शरद पवार जिसमें शामिल दिखाई दे रहे हैं, उसके पीछे जो कांग्रेस वाला के पक्ष में खड़ा तबका है, वह बहुत आलोचनात्मक है। वह कह रहा है कि इसके पीछे भाजपा और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का हाथ है। हमारा यह मानना है कि यह निश्चित तौर पर बहुत अहम राजनीतिक घटनाक्रम है, एक इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट है जिसकी अनदेखी नहीं की जा सकती, क्योंकि इससे भविष्य की बहुत सी चीज़ें खुल सकती हैं, समझी जा सकती हैं, जो समीकरण बन रहे हैं या बनाने की कोशिशें हो रही हैं। लेकिन एक बात यहाँ मैं बहुत साफ करना चाहूँगी कि राजनीति में हर दल और हर दल को अपनी ज़मीन को बढ़ाने, अपने राजनीतिक कद को बढ़ाने, मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री के रूप में उस पद को हासिल करने के लिए पैतरे बिछाने, यह बहुत स्वाभाविक प्रक्रिया है, इसका अधिकार है और शायद इसे ही पॉलिटिकल किल कहा जाता है, मारक राजनीतिक महत्वाकांक्षा कहा जाता है। इससे आप सहमत हों, असहमत हों, लेकिन राजनीति में विस्तार की जो अपार संभावनाएं हैं उसमें यह पॉलिटिकल किल बहुत कारगर होती है, बहुत काम आती है। अब इसे यूं भी समझा जा सकता है कि जिस तरह से कांग्रेस उत्तर प्रदेश में बहुत मजबूती से चुनाव लड़ने की तरफ अग्रसर है, कांग्रेस कमान संभाल रखी है priyanka gandhi ने, और वहां पर जिस तरह से वह रैलियां कर रही हैं, जिस तरह से वह जा रही हैं, जिस तरह का राजनीतिक दांव चल रहा है, उसमें priyanka gandhi ने जिस तरह से समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav को निशाने पर लिया और उनके कार्यकाल को गुंडागर्दी का कार्यकाल कहा, साथ ही साथ बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल को लूट का काल कहा। अब यह सब जो बयान आए हैं priyanka gandhi के, उसे हम क्या समझें, उसे हम कैसे देखें? क्या हम यह माने कि कांग्रेस उत्तर प्रदेश में चूंकि समाजवादी पार्टी जिसका एक बड़ा जनाधार रहा है, जिसे एक बहुत बड़ा हिस्सा प्रमुख विपक्षी दल के तौर पे देख रहा है, अभी भी वो विधानसभा में बहुत अहम स्थिति में है, तो क्या कांग्रेस की ये जो दावेदारी है, कांग्रेस का ये जो प्रचार है, सपा को जो निशाने पे लेना है, इसे क्या हम यह कह सकते हैं कि कांग्रेस और priyanka gandhi समाजवादी पार्टी को निशाने पर लेकर भाजपा को मजबूत करना चाहती है? सवाल यह बिल्कुल दूसरे ढंग से देखने का है कि अगर कांग्रेस को अपना विस्तार करना है उत्तर प्रदेश में, तो उसे भाजपा के साथ-साथ समाजवादी पार्टी से भी लड़ना भिड़ना होगा। और बहुत संभव है, जिस तरह से हमने देखे हैं कि आगे चल के जो गठबंधन होते हैं उसमें ये जो रस्साकसी चलती है यह बहुत अहम भूमिका निभाती है।
लेकिन इसके साथ-साथ जो खतरा है, जिस खतरे के प्रति तमाम लोग आगाह कर रहे हैं, उसकी भी ज़मीन है कि जिस तरह से भाजपा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और इसके अनगिनत संगठन लगातार देश में विपक्ष को खंडित करने, उसे बेमानी बनाने, उसे एक मतलब के गठजोड़ में तब्दील करने की कोशिश करते हैं ताकि उनका वोट बटे और भाजपा के लिए रास्ता साफ हो। ऐसा भी जो लोग सोच रहे हैं उसके भी आधार हैं। सवाल यह है कि इस समय जो राजनीतिक बैटल चल रही है, इसमें लड़ाई कैसे लड़ी जाए, किनके साथ लड़ी जाए, इस पर विचार होना बेहद ज़रूरी है। कौन इसका नेता बनेगा, किस तरह से वह नेता बनेगा, अगर कोई राष्ट्रीय स्तर पर दल है, क्या वह सबको समेटकर आगे बढ़ने की स्थिति में है, इस पर विचार उस बड़े दल या जो नेशनल पार्टी है उसे भी करना बेहद ज़रूरी है। और शायद यह तमाम सवाल इन पांच विधानसभा चुनाव में बहुत प्रमुखता से सामने आएंगे, क्योंकि यहीं से 2024 का भी रास्ता खुलता है। आइए चलते हैं उत्तर प्रदेश। यहाँ रैलियों का दौर है, एक के बाद एक चुनाव रैलियां हो रही हैं और इस पर पूरे देश की निगाह है। उसकी बहुत ठोस वजह है, क्योंकि इसे एक दूसरे ढंग की प्रयोगस्थली में भाजपा ने तब्दील किया है। अब देखिए ना, देश के गृह मंत्री amit shah यहाँ जाके कैराना को याद करते हैं, उत्तर प्रदेश के मंत्री मथुरा और काशी की दुहाई देते रहते हैं। यानी नफरत बांटना, हिंदू मुसलमान करना एक तरफ चुनावी एजेंडे पर है। मैं लेकिन यहाँ बात करूंगी इलाहाबाद के फाफामऊ क्षेत्र के गोहरी गांव में जिस तरह से एक दलित परिवार को निशाने पे लिया गया, कुल्हाड़ी से मारकर परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी गई। परिवार की जो दो महिलाएं हैं, मां और बेटी, उनके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ। इस पर खबरें हमारे सामने आईं। इस परिवार के जो परिजन हैं, उन्होंने नामजद रिपोर्ट इस गांव के ठाकुरों पर की, बाकायदा नाम लिखाया गया। लेकिन आप देखिए कि इसके बाद जिस तरह से उत्तर प्रदेश में जो पूरा का पूरा योगी सरकार का रामराज चल रहा है, उसमें किस तरह से जो परिवार दोषी बताए जा रहे थे उनको बचाने की कोशिश हुई, वह हमें याद दिलाती है हाथरस की। यहाँ पर हमने बात करने की कोशिश की PUCL के मनीष से। manish sinha जी एक पूरी टीम लेकर इस इलाके में गए। उनकी रिपोर्ट बहुत ध्यान देने योग्य है।
तमाम लोगों का साफ तौर पे मानना है कि जिस तरह से इस पूरे मामले में एक दलित नौजवान को गिरफ्तार किया गया और बताने की कोशिश की पुलिस ने कि यह परि, यही व्यक्ति इस हत्या का दोषी है, उसने साफ किया है कि किस तरह से जातिवाद पर केंद्रित पुलिस प्रशासन एक दबंग जाति को बचाने की कवायद कर रहा है। अब हम बात करने जा रहे हैं मनीष जी से। मनीष जी PUCL से जुड़े हुए हैं, इलाहाबाद में रहते हैं। इन्होंने जब फाफामऊ वाली घटना हुई तो एक टीम का नेतृत्व किया था। मनीष जी, NewsClick में आपका स्वागत है। आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि अभी क्या स्थिति है और जो पिछले दिनों खबरें आई थी कि पूरा का पूरा जो योगी सरकार है, उसके जो पूरा पुलिस प्रशासन है, वह नामजद लोगों के खिलाफ कार्रवाई ना करके एक दलित नौजवान को उन्होंने गिरफ्तार किया था और उसे ही सारी घटना का, जो इतनी बर्बर नृशंस घटना हुई थी, उसका जिम्मेदार माना था।
जी धन्यवाद।
आप जब टीम लेकर वहां गए, आपने क्या पाया और आज क्या स्थिति है?
मैम, आप तेईस नवंबर की रात को ये घटना घटी है और तकरीबन एक हफ्ते से ऊपर हो गए हैं और दिनों दिन लगातार पुलिस के द्वारा नई नई कहानी गढ़ी जा रही है। और आपने जो बात किया अभी कि अभी जिसे नामजद किया गया है, जिसे पकड़ा गया था और इसे प्रेम प्रसंग का मामला बताया गया था, आज की लेटेस्ट न्यूज ये है कि अब पुलिस ये कहती है कि प्रेम प्रसंग का मामला तो है, लेकिन उस लड़के से कोई लेना देना नहीं है जिसका नाम पवन कुमार सरोज था। अब वो नई कहानी गढ़ रहे हैं और उनका कहना है कि एक शशि पटेल नाम का युवक है जिसका जिसकी मुलाकात एक कोचिंग में सपना नाम की लड़की से हुई थी और सपना नाम की लड़की के को मारने के उद्देश्य से ही शशि पटेल अपने मौसेरे भाई के साथ वहां पहुंचे थे और कुछ ऐसी परिस्थिति क्रिएट हुई कि उसके बाद उसे पूरी फैमिली को मारना पड़ा। अब वो नई कहानी गढ़ रहे हैं और पुलिस प्रशासन वो जानते हैं वो लोग कि नई कहानी गढ़ा जाएगा, ऐसा कहा जाएगा लोगों के द्वारा, तो उनका कहना है कि नहीं, अब हम सबूत के साथ आएंगे। लेकिन जब हम लोग गांव पे गए थे PUCL टीम के साथ, वहां पर जो कुछ भी दिखा, ऐसा तो बिल्कुल नहीं लग रहा है कि ये प्रेम प्रसंग का मामला है। वहां पे एक दबंग ठाकुर फैमिली है जिसके मुखिया का नाम है कान्हा ठाकुर। उस फैमिली के का जो जानवर है वो इस दलित परिवार के यहाँ 2 सितंबर 2019 को घुसाया था। उसके बाद ही बवाल हुआ था और एक हफ्ते के अंदर ही काफी मारपीट की घटनाएं हुई थी। उसके बाद एफआईआर भी दर्ज हुआ था और एफआईआर दर्ज होने के बाद लगातार एफआईआर को वापस लेने का दबाव पुलिस प्रशासन के द्वारा बनाया गया था और पुलिस प्रशासन के जो वहां जो जिनके जिनके अंडर में ये सब था, मतलब सुशील कुमार सिंह और सुरेंद्र सिंह, कहा जा रहा है कि कान्हा ठाकुर की जो एक परिवार की बहू है जिनका नाम बबली सिंह है, उनकी रिश्तेदारी सुशील कुमार सिंह के शख्स के साथ है, उनका आना जाना है और बकौल पासी परिवार के शराब और मछली की पार्टियां भी चलती रहती थी। का जैसा कि गांव में कहा गया वो महिला थोड़ी स्वच्छंद प्रवृत्ति की थी, जैसा वो लोग बता रहे हैं। वहां पर लगातार दबाव भी डाला गया और पिछली होली के समय पुलिस प्रशासन के द्वारा ही स्पष्ट रूप से कहा गया पासी परिवार को, अगर एफआईआर का मुकदमा वापस नहीं लिया गया तो तुम सारे लोगों को, हम सारी महिलाओं को जेल भेज देंगे और जमानत पर ही वापस बाहर आना होगा। और वाकई ऐसा हुआ भी। और अभी 2 सितंबर,
क्योंकि दोनों, हाँ, क्योंकि लोग जेल लोग जेल गए थे, उन लोगों को जेल में डाल दिया गया था, जो लोग मारे गए हैं उन, आ, उनको।
बिल्कुल बिल्कुल, और फिर जी जमानत लेनी पड़ी। और अभी सितंबर 2021 की बात है, कहा यह जा रहा है कि फूलचंद जिनकी डेथ हुई है वही मुखिया थे, फूलचंद, मीनू, सपना और शिव, ये चार लोगों की नृशंस हत्या हुई है। फूलचंद की पत्नी और फूलचंद की बेटी सपना वो बैठी हुई थी, उनके साथ मिसबिहेव कान्हा ठाकुर की फैमिली के द्वारा फिर से किया गया। बड़ी मुश्किल से एफआईआर दर्ज हुआ, आ, तो इसको झूठ बाद में बबली सिंह के द्वारा भी क्रॉस एफआईआर हुआ, ये कहते हुए कि नहीं हमारे साथ छेड़खानी हुई है। ये सबसे माहौल काफी तनावग्रस्त था वहां पर। एक जातिगत मसला तो है ही, कहते हैं कि ये पासी परिवार वहां की एकमात्र फैमिली है जो बेगारी का काम उस परिवार के यहाँ नहीं करती थी, और उस एरिया से एक ऐसे पुल का निर्माण हो रहा है जो सीधे इलाहाबाद हाई कोर्ट के पास आएगी, तो वहां पे जमीन के जो भाव है काफी तेजी से बढ़े हैं। इन सब कारणों से जमीन की वैल्यू बढ़ गई है।
जी, दो चीजें दो चीजें दो चीजें मनीष जी, आ, दो चीजें जो साफ हो रही हैं, आप बताएं कि वाकई उस पर आगे कैसे काम हो सकता है। एक तो यह कि इस परिवार का ठाकुर परिवार से जो रंजिश है वह पुरानी है, कई बार एफआईआर हो चुकी है और ये जो पासी परिवार जो मारा गया इसको गिरफ्तार करके जेल में डालना, महिलाओं के ऊपर अभद्रता करना, इसका ऑन रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट है, ये सही है जी।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल
दूसरी चीज जो मैं आपसे जानना चाहूंगी, जो आप टीम लेकर गए, क्योंकि उन्होंने वहां पर आपकी टीम भी जो PUCL की रिपोर्ट है वो भी मैं देख रही थी, बता रहे थे कि बहुत से जो तथ्य हैं, बहुत से जो एविडेंस हैं वो ऐसे ही बिखरे हुए थे। तो इसको लेकर आपकी बातचीत हुई क्या?
बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि वो एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आगे किस तरह से केस बिल्डअप होता है।
मैम, हम लोग इस तरह के फैक्ट फाइंडिंग में पहले भी जा चुके हैं और ये कम से कम मेरे जीवन में ये पहला वाकया है। हालत ये थी कि खून से सने सनी जो कपड़े थे, साड़ियां थी, बिखरे हुए अचार, ऐसा लग रहा है कि हाथापाई भी हुई है, खून के स्पॉट्स पड़े हुए थे, सब कुछ मतलब इतनी नेग्लिजेंसी दिख रही थी वहां पर। और इसके साथ साथ ये सर्जिकल ग्लव्स थे, वहां पे पाइप थी, रस्सियां थी, जिससे ये सब कह सकते हैं हत्या में प्रयुक्त सामान था, सब कुछ बिखरा हुआ था। पुलिस प्रशासन की बिल्कुल एक नेग्लिजेंसी वहां पे समझ में आ रही थी। सवाल यह है कि जब हम एविडेंस इकट्ठा ही नहीं करेंगे तो हम पता कैसे कर पाएंगे। तो ये पूरी तरह मामला और लीपापोती का दिख रहा है मैम।
जी दोस्तों, इस दौर में बहुत ही विचित्र ढंग से चीजें घटित हो रही हैं। यहाँ हमला सिर्फ नमाज पढ़ने वालों या चर्च जाके पूजा करने वालों पर ही नहीं, यहाँ पर निशाने पे वे लोग हैं जो हंसने हंसाने, मजाक में बड़ी-बड़ी बातों को कहने का काम करते हैं। स्टैंड अप कॉमेडियंस निशाने पर हैं, सरकार के निशाने पर हैं, भगवा उपद्रवी हिंसक दलों के निशाने पर हैं। तभी ना देखिए, कभी munawar faruqui, कभी kunal kamra का शो रद्द होता है, करवाया जाता है। और वहीं दूसरी तरफ जो बहुत अहम परिघटना है, जिस पर बहुत कम बात होती है, कि संसद को कवर करने वाले पत्रकार संसद कवर करने यानी उसकी कर-, कार्रवाई को जिस तरह से वे कवर करते हैं, मीडिया गैलरी में जाकर खबरों को देते हैं, उसका अधिकार हासिल करने के लिए प्रदर्शन करना पड़ रहा है। यह अपने आप में बहुत अनूठी परिघटना है। अब हैरानी के बाद देखिए कि संसद लोकतंत्र का मंदिर है और मीडिया लोकतंत्र का चौथा खंभा। और संसद को कवर करने की बहुत पुरानी परंपरा, एक पूरा का पूरा सिस्टम बना हुआ है कि कौन पत्रकार वहां जाते हैं, सेंटर हॉल तक उनके पास कार्ड होते हैं, मीडिया गैलरी तक वे बैठते हैं, अलग-अलग सेशंस के कार्ड बनते हैं। यह सब कुछ पिछले 5 सत्रों से बिल्कुल का बिल्कुल बंद है। ये तमाम पत्रकार प्रदर्शन करते हैं। Press club of India Delhi का जो है वह बाकायदा मोदी सरकार और तमाम मंत्रियों से यह अपील करता है कि यह मीडिया के ऊपर गाज गिराना है, क्योंकि पार्लियामेंट में जो खबरें हैं वह देश की जनता को सही ढंग से पता होनी चाहिए। सवाल यहाँ बहुत सीधा सा है कि जब सरकारों को हंसी से डर लगने लग जाए, सच्ची खबरों से डर लगने लग जाए, जब बेरोजगारों के प्रदर्शन पर लाठियां चलाने लग जाएं, तब दिल पर रख के हाथ कहिए हम कितने आज़ाद हैं, हम कितने अच्छे दिनों में जी रहे हैं। शुक्रिया।